Hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है sanjiv manjotra और मैं आज जो टॉपिक लेके आया हूँ वो हमारा पिछला ही जो हमने ELECTROCHEMICALSERIES पढ़ी थी उससे है, क्योंकि उस, उसमें हमने बेसिक पढ़ा था, ELECTROCHEMICALSERIES के बारे में पढ़ा था। तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो क्या पढ़ेंगे, आज हम पढ़ेंगे एप्लीकेशंस किसकी, ELECTROCHEMICALSERIES की। जो हमने वो कंसेप्ट पढ़ा था, अगर नहीं पढ़ा ये लेक्चर तभी समझ आएगा आपको अगर वो आपको ELECTROCHEMICALSERIES के बारे में डिटेल में पता होगा। ठीक है, तो पहले आप वो वीडियो देख लीजिए एक बार, वो आपको मैं लिंक दे दूंगा आई बटन पे। अगर वो आपको वो अच्छे से क्लियर हो गया तो आज जो हम, अ, उस पर कॉन्सेप्ट, उसकी जो एप्लीकेशंस करेंगे, उसके न्यूमेरिकल्स करेंगे, वो आपको आसानी से समझ आ जाएंगे। ठीक है, तो चलिए अब शुरू करते हैं। हम देखते हैं APPLICATIONS OF ELECTROCHEMICALSERIES। ठीक है, और सबसे पहले हमारा आता है, क्या आती है, कैलकुलेट ईएमएफ, या हम कह सकते हैं standard EMF, EMF of cells. Cell की ईएमएफ निकाल सकते हैं, ई सेल निकाल सकते हैं, सेल पोटेंशियल निकाल सकते हैं, ई सेल निकाल सकते हैं, ईएमएफ निकाल सकते हैं। मैंने बताया था पिछले में कि हमारे पास कुछ जो मैंने ELECTROCHEMICALSERIES में कुछ वैल्यूज दी हैं, वो वैल्यूज क्या है, रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यूज दी गई हैं, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यूज। तो उसको मैंने बताया था कि आप कैसे निकालते हो ई सेल, ई नॉट क्यों लगाया, क्योंकि हम स्टैंडर्ड वैल्यूज ले रहे हैं। E cathode minus E anode, E naught E cathode minus E anode. अब ये ई सेल में ई कैथोड और ई नोड की वैल्यूज जो होगी, ये वाली वैल्यूज जो होगी, ये वैल्यूज कौन सी होगी, रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यूज होगी, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल वैल्यूज, ये वाली एसआरपी वैल्यूज जो हमें गिवन दी है, जो हमने पिछली बार भी पढ़ा था। तो ये हमें गिवन दी गई है। जैसे कि मैंने बताया था कि ऊपर वाली जो वैल्यूज होती हैं, ऊपर वाली जो वैल्यूज है, जितनी कम वैल्यू होगी वो क्या करेगी, ऑक्सीडेशन करेगी, मतलब वो, अ, वो क्या होंगे, स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट्स होंगे, मतलब वो ऑक्सीडेशन कर रहे हैं, मतलब वो एनोड, एनोड होंगे, एनोड।
ठीक है, वो एनोड पे, ये अगर नीचे जितनी ज्यादा वैल्यू ज्यादा होगी, जितनी ज्यादा वैल्यू ज्यादा होगी वो क्या करेंगे, रिडक्शन करेंगे, उतनी ज्यादा गेन करेंगे। मतलब कैथोड, मतलब वो क्या एक्ट करेगा एज ए कैथोड, ऊपर वाले क्या करेंगे as a, as an anode, hydrogen से ऊपर, हाइड्रोजन की वैल्यू जीरो ली, इससे ऊपर वाले एनोड, नीचे वाले कैथोड। ये जरूरी नहीं है, अगर हम दोनों लेंगे, मैंने क्या बताया था, अगर हम ये दोनों भी ले रहे हैं तो जो नीचे वाला होगा वो हम क्या मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं कैथोड, ऊपर वाला क्या मानते हैं एनोड। ये जस्ट याद रखने का तरीका है। कैथोड नीचे वाली जिसकी वैल्यू ज्यादा, ज्यादा, वो ज्यादा मतलब वो क्या कर रहा है, रिडक्शन कर रहा है, वो गेन कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर रहा है मतलब रिडक्शन कर रहा है। रिडक्शन कहां पे होती है, कैथोड पे। रिडक्शन कहां पे होती है, कैथोड पे। इसका मतलब जिसकी वैल्यू ज्यादा होगी वो कैथोड एक्ट करेगा और यहां पे लिखा जाएगा, उसकी वैल्यू यहां पे आएगी। और जिसकी वैल्यू कम होगी, जैसे माइनस में दी गई है, जिसकी वैल्यू कम होगी वो कम होगी मतलब वो क्या कर रहा है, वो ऑक्सीडेशन कर रहा है, लूज कर रहा है, वो क्या एक्ट करेगा एज ए एनोड, क्या एक्ट करेगा एज ए एनोड, ठीक है। तो एनोड की वैल्यू यहां पे आएगी और ये क्या हमारा निकल आएगा, हमारा स्टैंडर्ड ईएमएफ निकल आएगा, ई सेल हम फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो ई सेल की वैल्यू या तो क्या आ सकती है, पॉजिटिव हो सकती है या नेगेटिव हो सकती है, ठीक है। अगर ई सेल ईएमएफ की वैल्यू पॉजिटिव आएगी मतलब रिएक्शन हो गया, मतलब रिएक्शन हो रहा है। अगर नेगेटिव आएगी तो रिएक्शन नहीं हुआ, ठीक है ना। तो ये पॉजिटिव कब आएगा, ये पॉजिटिव कब आएगा, ये देखो स्पॉन्टेनिटी शो करती है, डेनियल सेल की स्पॉन्टेनिटी को शो करेगा। तो ईएमएफ की वैल्यू क्या आनी चाहिए स्पॉन्टेनिटी में, पॉजिटिव आनी चाहिए। तो ये पॉजिटिव ऐसे कब आएगा, ई सेल कब पॉजिटिव होगा, ई सेल कैसे होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो। ईएमएफ जो होना चाहिए वो स्पॉन्टेनिटी कब होगी, जब इसकी वैल्यू जीरो से ज्यादा होगी। जीरो से ज्यादा कब होगी, जब इसकी वैल्यू ज्यादा होगी, मतलब जब ई कैथोड की वैल्यू ई एनोड से ज्यादा होगी, ज्यादा होगी तभी हम क्या रख रहे हैं, तभी हमने क्या रखा, जो पॉजिटिव वैल्यूज हैं उनको हमने क्या रखा, नीचे रखा। तभी नीचे रखा मतलब ये वैल्यू क्या आएगी, जीरो से ज्यादा आएगी ना, मतलब कैथोड की वैल्यू मान लो टू है, ठीक है, एनोड की वैल्यू वन है, ठीक है। तो ये क्या होगा, कैथोड माइनस एनोड क्या करते हैं, टू माइनस वन, तो क्या आ गया, वन आया ना, पॉजिटिव में वैल्यू आई, ठीक है। तो वैल्यू क्या आएगी ईएमएफ की स्पॉन्टेनिटी शो करने के लिए ईएमएफ की वैल्यू क्या आएगी, हमेशा हमेशा पॉजिटिव आएगी, तभी हमें हम कहेंगे रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है। नॉन स्पॉन्टेनियस में क्या है, वैल्यू क्या आएगी, नेगेटिव। तो अब यहां पे क्या आया, अब यहां पे कोई एक न्यूमेरिकल लेते हैं, जैसे सपोज हमारे पास है एक सेल लेते हैं, जैसे कॉपर, कॉपर टू प्लस, ये दो लाइंस क्या बताती थी साल्ट ब्रिज को, ठीक है, अब ये देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे वैल्यूज देख लो, वैसे तो गिवन दी होती है कई बार, नहीं पता तो हम यहाँ से देखते हैं। कॉपर की जो वैल्यू दी है वो क्या दी है, पॉइंट थ्री फोर वोल्ट। सिल्वर की ये पॉइंट एट जीरो वोल्ट। अब तो यहाँ से हमें पता चल रहा है जिसकी वैल्यू ज्यादा वो एक्ट क्या करेगा, जिसकी वैल्यू ज्यादा मतलब, फिर मैं बार बार वही रिपीट कर रहा हूँ, जिसकी वैल्यू ज्यादा, ज्यादा किसकी है, इसकी है ना, इसकी कम है, जिसकी वैल्यू ज्यादा मतलब वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन्स को ज्यादा गेन करेगा, उसकी टेंडेंसी होगी इलेक्ट्रॉन्स को गेन करने की, टू गेट रिड्यूस्ड। ठीक है, तो वो गेन करेगा मतलब रिडक्शन कर रहा है, वो क्या करेगा, रिडक्शन करेगा, तो रिडक्शन वाला क्या बनता है, कैथोड एक्ट करता है। रिडक्शन, इसका मतलब इसकी वैल्यू ज्यादा है, इसकी वैल्यू ज्यादा है, ज्यादा मतलब ये रिडक्शन कर रहा है, तो रिडक्शन कहाँ पे होती है, कैथोड पे होती है। इसका मतलब ये क्या एक्ट करेगा, एज अ कैथोड। अगर ये कैथोड एक्ट करेगा तो ये क्या करेगा, एनोड। अब देखो, ठीक है, तो ये क्या है, ये क्या किया इसने, ये क्या एक्ट करेगा एज अ रिडक्शन, और ये, ये क्या करेगा, ऑक्सीडेशन, ये ऑक्सीडेशन करेगा, तो इसका मतलब ये एनोड है। अब हमारा ईएमएफ निकाल सकते हैं हम, ईएमएफ या E cell, E naught cathode minus E naught anode. ठीक है, तो अब ये देखिए यहाँ पे ई नॉट सेल भी बोलते हैं, ईएमएफ भी बोलते हैं, ई नॉट सेल भी बोलते हैं। ई कैथोड कौन है, कैथोड कौन होगा, यही होगा। फिर वैल्यू क्या है, point eight zero minus point three four volt. ठीक है, तो हमारी अप्रोक्सीमेटली वैल्यू क्या आ रही है अब, अब यहाँ पे वैल्यू क्या आएगी, पॉइंट फोर सिक्स वोल्ट पॉजिटिव में। क्या वैल्यू आई, पॉइंट फोर सिक्स वोल्ट। क्या बता रही है, ईएमएफ की वैल्यू पॉजिटिव आ गई। अब पॉजिटिव का मतलब कॉपर, जिंक, सॉरी, सिल्वर ये रिएक्ट कर रहे हैं, किया रिएक्ट इन्होंने, इन्होंने क्या किया, आपस में रिएक्ट किया है। ठीक है, तो इस तरीके से हम ईएमएफ फाइंड आउट कर सकते हैं, E cell, E naught cell, EMF हम फाइंड आउट कर सकते हैं कैसे, by using reduction potential, standard reduction potential values. ठीक है, तो क्या था, सिंपली हमने देखना कि कैथोड कौन है और एनोड कौन सा होगा। ठीक है, कैथोड वो जिसकी वैल्यू हमें ज्यादा लग रही है, ज्यादा है, और एनोड जिसकी वैल्यू कम है। ठीक है, तो ये हमारा ईएमएफ फाइंड आउट हम कर सकते हैं। अब हम देखते हैं नेक्स्ट अगली एप्लीकेशन। अब नेक्स्ट जो हम बात करेंगे वो देखते हैं second application, predicting Feasibility, feasibility of reaction. अब फिजिबिलिटी मतलब रिएक्शन फिजिबल है या नहीं है, रिएक्शन हुई है या नहीं हुई, ठीक है। अगर तो, अगर तो ईएमएफ की वैल्यू पॉजिटिव आई, मतलब रिएक्शन फिजिबल है। अगर ईएमएफ की वैल्यू, ईएमएफ की वैल्यू नेगेटिव में आई, माइनस में आई, तो रिएक्शन फिजिबल, फिजिबल नहीं है, रिएक्शन फिजिबल नहीं हुई, रिएक्शन आपस में हुई नहीं। अब इस, इसमें अगर मान लो अगर हमारी ईएमएफ वैल्यू पॉजिटिव आती है तो क्या है, रिएक्शन क्या है, फिजिबल, मतलब रिएक्शन हो गई। अगर ईएमएफ की वैल्यू नेगेटिव आती है तो नॉट फिजिबल, रिएक्शन फिजिबल नहीं है। अब इसको कैसे समझें, इसको हम एक न्यूमेरिकल से समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, ये एग्जाम में पक्का 100% इसके चांसेस है कि ये न्यूमेरिकल, ऐसे न्यूमेरिकल आए, इसके बेसिस पे न्यूमेरिकल्स बहुत ज़्यादा आते हैं। और जो हमारा पहला न्यूमेरिकल है उसमें क्या बात करेंगे, can we store, very important, can we store, uh, copper sulphate, copper sulphate in nickel metal. क्या हम निकल के मेटल में, निकल का बर्तन लिया उसमें हम कॉपर सल्फेट डाल सकते हैं? मुझे नहीं पता, निकाल के देखते हैं, ठीक है। कैसे, अब इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको मैं ऊपर लिखता हूं, मिटा देता हूं इसको। ये नोट कर दीजिए हमारी सेकंड कौन सी है, प्रेडिक्टिंग फिजिबिलिटी ऑफ रिएक्शन, ठीक है। अब इसको हम can we, can we store copper sulphate in nickel vessel, nickel vessel में कॉपर सल्फेट डाल सकते हैं, ठीक है। सपोज मेरे पास ये निकल है, इसमें मैंने क्या डाला, कॉपर सल्फेट, ठीक है। हुआ क्या, निकल सल्फेट प्लस कॉपर, ठीक है, कॉपर सल्फेट मैंने डाल दिया। क्या ऐसे हुआ? अगर इसको मैं ब्रेक डाउन करूं, तोड़ दूं, जैसे हम करते थे पहले, copper two plus nickel two plus plus copper solid, ऐसे करते थे ना, एक्वस, ये भी एक्वस। अब देखो कौन रिडक्शन कर रहा है, कौन ऑक्सीडेशन कर रहा है, इस, इस तरीके से क्वेश्चंस भी आएंगे। अब देखो निकल क्या कर रहा है, लूज कर रहा है, ये लूज कर रहा है, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन लूज करके इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या बन गई, प्लस टू। लूज किया, इलेक्ट्रॉन्स लूज किए, इसका मतलब ये क्या करेगा, ऑक्सीडेशन करेगा। ऑक्सीडेशन वाला क्या करता है, कहां पे होती है ऑक्सीडेशन, एनोड पे। कॉपर कॉपर क्या कर रहा है, ये देखो कॉपर क्या कर रहा है, कॉपर क्या कर रहा है, गेन कर रहा है, दो इलेक्ट्रॉन्स तो कॉपर सॉलिड बन गया, ये गेन कर रहा है। कॉपर क्या कर रहा है, गेन। गेन मतलब गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, मतलब ये कहां पे हो रही है, कैथोड पे, मतलब रिडक्शन। यहां पे क्या हो रही है, रिडक्शन। अब हमें पता चल गया कि कौन ऑक्सीडेशन कर रहा है और कौन रिडक्शन कर रहा है। मतलब निकल क्या कर रहा है, निकल ने क्या किया, ऑक्सीडेशन किया, क्योंकि लूज कर रहा है, लूज वाला ऑक्सीडेशन करता है, ये ऑक्सीडेशन कर रहा है, मतलब ये क्या एक्ट करेगा, एनोड। और ये क्या कर रहा था, ये क्या कर रहा था, गेन। गेन मतलब ये क्या एक्ट कर रहा है, कैथोड। ठीक है, अब हमें पता चल गया एनोड और कैथोड। अब निकल की जो वैल्यू है हमारे पास, निकल की वैल्यू क्या है, माइनस पॉइंट टू फाइव वोल्ट इसकी एसआरपी वैल्यू, और कॉपर की वैल्यू क्या है, कॉपर की वैल्यू पॉइंट थर्टी फोर पॉजिटिव। अब निकाल के देखो, ईएमएफ निकालो, E naught cathode minus E naught anode, E naught anode. Cathode क्या है, ये वाला, ये value point thirty four, point thirty four minus ये वाली एनोड, मतलब ये क्या कर रहा है, ऑक्सीडेशन कर रहा है, ऑक्सीडेशन वाला माइनस पॉइंट टू फाइव वोल्ट। ठीक है, अब देखो निकाल के वैल्यू इसकी point three four plus point two five, ठीक है, point three four point two five, point five nine, क्या आ गया, पॉइंट फाइव नाइन वोल्ट पॉजिटिव। अब यहां पे सोचने वाली बात, अब यहां पे आपको आंसर मिलेगा कि ईएमएफ क्या है हमारा, पॉजिटिव में आया, पॉजिटिव में आया, मतलब पॉजिटिव में आया मतलब रिएक्शन हो गया, इसका मतलब रिएक्शन हो गया। जैसे ही निकल के वेसल में कॉपर सल्फेट डाला, रिएक्शन हो गया, रिएक्शन हो गया। अभी हमने डाला नहीं, हमें यहां से पता चल जाएगा, भाई नहीं डालना, क्योंकि इसकी वैल्यू क्या आ रही है, पॉजिटिव। ईएमएफ की वैल्यू क्या आ गई, पॉजिटिव, मतलब फिजिबल है रिएक्शन, रिएक्शन हो गया। जैसे हमने पॉजिटिव वैल्यू आई, आने का मतलब क्या कि रिएक्शन आपस में हो चुका है, हो गया रिएक्शन, तो स्टोर थोड़ी करेंगे। अब निकल के वेसल में जैसे हमने कॉपर सल्फेट डाला, जैसे डाला आपस में रिएक्ट कर गए, ऊपर से डाला नीचे से निकला, क्योंकि आपस में रिएक्ट कर गए। कैसे पता चला, क्योंकि हमारी ईएमएफ की वैल्यू पॉजिटिव आई, हमारी ईएमएफ की वैल्यू क्या आई, पॉजिटिव। रिएक्शन क्या थी, फिजिबल थी, फिजिबिलिटी शो की, फिजिबल थी, रिएक्शन आपस में हो गई। हाँ, सपोज मान लो यहां पर माइनस होता, नेगेटिव, मान लो वैल्यू आती माइनस में, मतलब माइनस में आती रिएक्शन नॉट फिजिबल, रिएक्शन नहीं हुई। अगर नेगेटिव में आता रिएक्शन नहीं हुई, इसका मतलब हम, हम क्या कर सकते हैं, निकल वेसल में कॉपर सल्फेट को स्टोर कर सकते हैं, डाल सकते हैं। ये कब? अगर हमारी ईएमएफ की वैल्यू नेगेटिव आती, रिएक्शन नॉन फिजिबल होती। अब यहाँ पे क्या हुआ, वैल्यू क्या आ गई, ईएमएफ की वैल्यू पॉजिटिव आ गई, मतलब आपस में जो कॉपर सल्फेट और निकल थे आपस में रिएक्ट कर गए, रिएक्शन हो गई। तो इसका मतलब हम निकल के वेसल में कॉपर सल्फेट को स्टोर नहीं कर सकते। इसका मतलब इससे हमें क्या पता चला, उसकी फिजिबिलिटी के बारे में, सेल की फिजिबिलिटी के बारे में पता चला। ठीक है, तो ये थी हमारी ये वाली नेक्स्ट फिजिबिलिटी के बारे में जो हमारी एप्लीकेशन। ठीक है, अब नेक्स्ट पे आते हैं। अब नेक्स्ट जो हमारी एप्लीकेशन है वो क्या, to predict the given metal react with dilute acid to produce hydrogen. कहते हैं कि जो भी हमारे मेटल्स होंगे, ठीक है, क्या वो एसिड में से हाइड्रोजन को लिबरेट करेंगे? कर सकते हैं। करेंगे तो कौन से करेंगे, नहीं करेंगे तो कौन से नहीं करेंगे। ठीक है, जैसे क्या देखा गया कि हाइड्रोजन से हाइड्रोजन के ऊपर जितने भी हैं वो क्या करते हैं, एसिड में से हाइड्रोजन को लिबरेट कर देते हैं। ठीक है, और जो हाइड्रोजन से नीचे हैं वो लिबरेट हाइड्रोजन को एसिड में से बाहर नहीं निकालते, लिबरेट नहीं करते। अब इसका रीजन क्या हो सकता है? ठीक है, जैसे हमारे पास क्या है, F E plus H two S O four, ये क्या बना, फेरस सल्फेट और प्लस हाइड्रोजन गैस। और, और ले लो यहाँ पे zinc plus two H C L ले लो, zinc chloride plus H two, copper plus H two S O four, copper sulphate plus H two. अब देखा गया कि ये तो पॉसिबल, ये दोनों, ये पॉसिबल नहीं हुआ, ये वाला जो मैं ग्रीन से कर रहा हूं। अब इससे क्या पता चला कि हाइड्रोजन के जो ऊपर हैं उसमें से क्या कर रहे हैं, ये मेटल जो भी हैं वो एसिड में से हाइड्रोजन को बाहर निकाल रहे हैं, लिबरेट कर रहे हैं। ये भी, पर कॉपर जो है, जो जस्ट नीचे, जो कॉपर नीचे आ रहा है हाइड्रोजन से, वो हाइड्रोजन को रिलीज नहीं करता। ये मेटल इसमें से हाइड्रोजन को बाहर नहीं निकाल रहा। क्यों? अब देखो इसमें होता क्या है कि हाइड्रोजन कब बाहर निकलेगा, हाइड्रोजन को चाहिए इलेक्ट्रॉन्स, हाइड्रोजन को चाहिए इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, गेन करेगा। इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, वो गेन करेगा। गेन तभी करेगा जब वो किसके साथ जुड़ा होगा, जो लूज करने वाला होगा।
इलेक्ट्रॉन जो हाइड्रोजन आयंस है, जो H पॉजिटिव आयंस है, जब इसे आयंस को H प्लस को इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे तभी ये निकल के बाहर हाइड्रोजन गैस की फॉर्म में निकल जाएंगे, लिबरेट हो जाएंगे। ये कब लिबरेट होंगे? जब इनको इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे। इसका मतलब ये साथ वाला जो साथी होगा इनका, वो कैसा होना चाहिए? दानी होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन्स देने वाला। क्या होना चाहिए? इलेक्ट्रॉन्स देने वाला। इसका मतलब तो ये दोनों क्या है? हाइड्रोजन से ऊपर वाले ये वाले, ये कौन से हैं? आयरन, सॉरी जिंक और आयरन, ये दोनों क्या है? हाइड्रोजन के ऊपर आ रहे हैं। इसका मतलब इनकी टेंडेंसी क्या होती है? इलेक्ट्रॉन्स को लूज करने की। मैंने पहले बताया हुआ कि हाइड्रोजन से जो जितने ऊपर होते हैं वो क्या करते हैं? इलेक्ट्रॉन्स लूज करते हैं, ऊपर वाले लूज करते हैं ना एनोड। तो हाइड्रोजन से ये दोनों सारे ऊपर हैं, तो ये क्या करेंगे? हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन्स देंगे, ये इलेक्ट्रॉन्स हाइड्रोजन को देंगे। जैसे इलेक्ट्रॉन्स देंगे हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन लेगा और H2 की फॉर्म में बाहर चला जाएगा, लिबरेट हो जाएगा। क्योंकि हाइड्रोजन की टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन्स को गेन करना, ऊपर वालों की इलेक्ट्रॉन्स देना, तभी लिबरेट होगा ना, तभी लिबरेट होगा। ये लूज कर रहा है और ये गेन करके बाहर चला जाएगा। इसका मतलब ये वाले मेटल इसे हाइड्रोजन को निकाल देंगे, लिबरेट कर देंगे, ठीक है। तो इन्हें हम बोलते हैं एक्टिव मेटल्स। इन्हें क्या बोलते हैं? एक्टिव मेटल्स। ये क्या होते हैं? जो डिस्प्लेस कर दें किसको, हाइड्रोजन को एसिड में से निकाल दें, उन्हें बोलते हैं एक्टिव मेटल्स। अब ये कॉपर, कॉपर तो नीचे आ रहा है, नीचे वाला क्या करते हैं? कैथोड होते हैं ना, नीचे वाले क्या करते हैं? गेन। इसकी टेंडेंसी तो गेन करने की है भाई। ये कहता है मैं इलेक्ट्रॉन्स नहीं दूंगा, हमने पढ़ा ना अभी पहले। नीचे वालों की टेंडेंसी जितनी ज्यादा वैल्यू ज्यादा पॉजिटिव वैल्यू होगी, इससे ज्यादा वैल्यू ना इसकी पॉजिटिव वैल्यू, तो पॉजिटिव जितनी वैल्यू ज्यादा उतनी गेन करने की टेंडेंसी ज्यादा। ये गेन करेगा, ये कहेगा ना ना भाई मैं इलेक्ट्रॉन्स लूंगा, मैं दूंगा इलेक्ट्रॉन्स कभी भी नहीं, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन्स नहीं देगा तो क्या करेगा? ये गेन करेगा ना। अगर ये गेन करेगा तो हाइड्रोजन क्या कहता है मुझे इलेक्ट्रॉन्स मिल जाए, अगर मिलेंगे तो मैं H2 बाहर निकल जाऊंगा। अब ये कॉपर ऐसा बंदा है कि ये इलेक्ट्रॉन्स गेन करना चाहता है, लूज नहीं करना चाहता, बस यहीं पर पंगा पड़ जाता है। ये गेन, गेन कर रहा है, लूज नहीं करेगा। ये लूज नहीं करेगा तो हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन्स कहां से मिलेंगे? हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन्स नहीं मिलेंगे तो हाइड्रोजन रिलीज भी नहीं होगा, मतलब इसमें से हाइड्रोजन बाहर नहीं आएगा, ठीक है। तो वही, वही तभी हाइड्रोजन बाहर आएगा जब उसके साथ जुड़ा हुआ जो भी मेटल होगा वो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा होगा, वो ऑक्सीडेशन कर रहा होगा, वो इलेक्ट्रॉन्स देगा, हाइड्रोजन फटाफट से क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन्स लेगा और कहता है जी मुझको मिल गया सामान मेरा और मैं चला, ठीक है। तो उन्हें बोलते हैं एक्टिव मेटल्स। तो ये कॉपर है, कॉपर करता है कि मैं इलेक्ट्रॉन्स नहीं दूंगा, मैं तो इलेक्ट्रॉन्स गेन करने वाला बंदा हूं, ठीक है। तो हाइड्रोजन बेचारा ढूंढता रहता है कि मुझे इलेक्ट्रॉन्स मिल जाएं, पर हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन्स नहीं मिलते, तो कॉपर बेचारा दे, कॉपर देता ही नहीं इलेक्ट्रॉन्स, तो हाइड्रोजन ढूंढता रहता है, तो हाइड्रोजन को इलेक्ट्रॉन्स नहीं मिले तो वो बाहर भी नहीं जाएगा। ठीक है, तो ये थी हमारी थर्ड हमारी एप्लीकेशन ELECTROCHEMICALSERIES से। ठीक है, और चौथी भी हम बना सकते हैं कि जैसे हम कह सकते हैं कि हमें फाइंड आउट करना हो कि स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है, वीक, वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है, वीक रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा है, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया था। ठीक है, तो फिलहाल आज के लिए हमारा ELECTROCHEMICALSERIES की एप्लीकेशन का टॉपिक यहीं तक था। ठीक है, आप इसे एक दो बार देखिए वीडियोस को, इससे पहले वाली वीडियो को भी देखिए, तभी आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो फिलहाल आज के लिए बस इतना ही था। तो aapka gurukul चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। Thank you, good bye, take care.